एक कामा का इंजन है 186 FA, ठीक है। इसका ये पेटी है, इसमें सामान निकाल लिया है, कुछ सामान यहाँ रखा हुआ है और कुछ सामान ये रखा हुआ है, ठीक है। इसके मडगार्ड वगैरह, लेग गार्ड वगैरह सब रखा हुआ है। अभी इसको फिटिंग करने जा रहे हैं। मशीन फिटिंग करने से सबसे पहले इसमें टायर में होल्डर लगाना पड़ेगा, जो आप देख सकते हो इसमें लगा रहे हैं। अभी 16-17 नंबर के बोल्ट लगे हुए हैं इसमें। ये जो पन्नी है इसमें मशीन का फेंडर का पिन वगैरह इसी के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। इसमें से दो बड़ा बड़ा पिन उठा लेंगे जिसको आप टायर में लगा लोगे, ठीक है। टायर का जो धुरा होता है उसमें दो पिन लगा देना है।
हल्की से उठा के और
टायर लगाने के लिए हल्का सा एक साइड से उठा देना है, एक साइड से उठा के, और जो इसका टायर का छेद और जो रोटरी का छेद है, दोनों का छेद बिल्कुल सामने सामने होना चाहिए, जिसमें आसानी से पिन डाल सको आप।
इस तरीके से लगा के इसमें पिन लग जाएगा, ठीक है।
उसके बाद छेद मिला के इसमें पिन डाल दीजिए। ये देखिए, इसी तरीके से दूसरा वाला भी टायर लगा देंगे, इसमें भी पिन डाल के और चीरा पिन डाल के इसको भी फिक्स कर देंगे। ये देखिए फिक्स कर दिया है। अब लगाते हैं इसका हैंडल।
हैंडल लगाने के लिए ये देखिएगा, ये बोल्ट मिलेगा, ठीक है। ये बैटरी बॉक्स लगा हुआ आएगा, अगर बैटरी बॉक्स लगा हुआ नहीं आता है तो ये 4 बोल्ट खोल के बैटरी बॉक्स लग जाएगा। और इसका वायर जो है वो कंप्लीट है। अब इसका हैंडल लगाते हैं, लगा होता हूँ। इसमें ये देखिएगा, इसमें अंदर निकाल के उसके बाद इसको छोटा वाला वो जो मुट्ठा होता है उससे टाइट कर देना होता है, एकदम सीधा सेंटर में मिला के, इसका सेंटर मिला के तो टाइट कर देना होता है। ये लगाने के बाद में फिर ये वाला हैंडल लगेगा, ठीक है जी। इसके लिए आपको बड़ा वाला बोल्ट मिल जाएगा एक। सबसे पहले वायरों को सही कर लेना है कि वायर जो कि हैंडल को ऊंचा नीचा करने में, एडजस्ट करने में कोई दिक्कत ना हो। इसमें लगा दिया है, ठीक है। इसमें लगाने के बाद में ये वाला बोल्ट मिल जाएगा। ये वाला बोल्ट खोल के इसमें एक साइड प्लेन रहेगा, एक साइड बोल्ट का खांचा रहेगा, ठीक है। ये खांचे में, खांचे के साइड से लग जाएगा, ये वाला कोना जो है इसमें फंस जाएगा। वाले को नीचे रखो, लग गया, इस तरीके से लग जाएगा, ठीक है।
पहले प्लेन वाइसल इसमें लगाना है और प्लेन वाइसल लगाने के बाद में लॉक वाइसल लगाना है। उसके बाद में इसको टाइट करना है। हैंडल को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो आप, जितने पे आपका हाइट आ रहा है उस हिसाब से इसको टाइट कर देना है। बम्पर लगाने के लिए आगे है हैवी वाला बम्पर लगाना है, उसके लिए आपको बड़े बड़े बोल्ट मिल जाएंगे। देख सकते हैं इसमें एक ये रहा, एक ये रहा, इस टाइप के 4 बोल्ट मिल जाएंगे, ठीक है।
बोल्ट टाइट करने के लिए ऊपर से 10 नंबर का रिंच लग जाएगा और नीचे से 13 नंबर का रिंच लग जाएगा। दोनों को टाइट कर देना है। उसके बाद
एयर फिल्टर लगाने के लिए ये सामने वाले 3 बोल्ट खोलना है और
एक डब्बा मिल जाएगा, डब्बा के अंदर आपको क्रॉस टाइप का मिल जाएगा, एयर फिल्टर मिल जाएगा, सभी चीज़ एक ही बक्सा मिल जाएगा, ठीक है। इसको लगा देना है। इसमें 10 नंबर का बोल्ट है। 10 नंबर का बोल्ट लगाने के बाद में एयर फिल्टर लगाना है। इसके नीचे से लॉक खोल लेना है, आसानी से खुल जाएंगे। उसके बाद में अंदर वाला जाली निकाल के इसके अंदर 50 ग्राम इंजन ऑयल डाल देना है, नया वाला, ठीक है। इंजन ऑयल डालने के बाद में इसको बंद कर देना है और बंद करने के बाद में इसको सेट कर देना है। इसको सीधा रखना है, अगर टेढ़ा रखेंगे तो ऑयल बगर जाएगा, नीचे गिर जाएगा। आसानी से खुल जाएगा 13 नंबर का। और लगाने के बाद में इसको एकदम टाइट कर देना है।
टूल बॉक्स लगाने से पहले आपको इसका गियर रॉड जो है इसको लगाना होगा, ठीक है। इसको लगा के इसमें पेस्ट देना है, सीधा पिन लगा देना है और उसके बाद में ये आपका जो बचा हुआ है वो इसमें लग जाएगा। इसको लगाने में कोई दिक्कत नहीं है, आसानी से कोई भी लगा सकता है। और ये इसका एडजस्टिंग है, अगर गियर नहीं लगता है तो इससे एडजस्टिंग हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद में इतना लगाने के बाद में इसमें टूल बॉक्स लगेगा। टूल बॉक्स लगाने के लिए इसमें चारों छेद सेंटर में आना चाहिए और 10 नंबर का बोल्ट इसमें लग जाएगा, टूल बॉक्स कंप्लीट हो जाएगा। टाइट बाद में कर लेना चाहिए।
टूल बॉक्स लगाने के बाद में अब इसमें लगाते हैं मडगार्ड फेंडर। फेंडर लगाने के लिए एक इस टाइप का पट्टी मिलेगा बड़ा सा, ठीक है। उसको इस तरीके से लगा देना है। यहाँ पे जो पीछे वाले छेद है उसमें लगा सकते हो आप, अगर एडजस्ट नहीं हो रहा तो आगे वाले छेद में भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें 17 नंबर का बोल्ट लगेगा और नीचे से प्लेन वाइसर, उसके बाद
पीछे वाला पत्ती लगाने के बाद में आगे वाला पत्ती लगाने के लिए इस टाइप का आपको पत्ती मिलेगा देखने के लिए, देखिए, ठीक है। और इसको आप साइड में ये जो बोल्ट दिखाई दे रहा है इसमें लग जाएंगे आराम से, नीचे से बोल्ट कस जाएंगे, ठीक है। देखिए इस तरीके से उठाने को तो मातो तो इस तरीके से बोल्ट लग जाएंगे।
अब नीचे से दिखाइए बोल्ट लागल।
एक बोल्ट लगा दिया है, ये देखिए। इस साइड का पत्ती लगाने के लिए ये देखिएगा, जैसे इधर की साइड लगाया है पत्ती, उसी टाइप का एक उधर भी लगा देंगे पत्ती।
पत्ती कंप्लीट करने के बाद में इसमें मडगार्ड लगाया जाएगा। मडगार्ड लगाने के लिए 2 बोल्ट आगे लगेगा और 3 बोल्ट पीछे लगेगा। एक मडगार्ड लग के कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे भी बोल्ट लगा लिया, यहाँ पे भी लगा लिया, ठीक है। एक वाला बोल्ट छोड़ देना होता है, जब दूसरा वाला मडगार्ड लगाते हैं जब लगेगा साथ में लगा। यहाँ पे लगाना है, एक यहाँ पे लगेगा, एक नीचे लगेगा।
देखिए 8 नंबर व्यक्ति लगाकर ये हैंडल का बोल्ट है।
फिर अभी करते हैं इसका वायरिंग का फिटिंग। वायरिंग फिटिंग करते हैं इसका। वायरिंग सबसे पहले आएगा आपका क्लच वाला, ठीक है। क्लच वाला वायर यहाँ आके ये जो रहता है ये क्लच होता है, ठीक है। यहाँ पर लगा के इसमें फंस जाएगा, जो लॉक लगा हुआ होता है इसमें फंस जाएगा, ठीक है। रिवर्स वायर लगाने के लिए, और रिवर्स वायर होता है ये वाला, ठीक है, लीवर, रिवर्स गियर का लीवर ये वाला है। इसको पहले इसको पूरा अंदर डाल लेना होता है, उसके बाद में यहाँ पे फंसा दिया होता है, यहाँ पे फंसा देना होता है, ठीक है। यहाँ पे फंसाने के बाद में इसमें लग जाएगा। इसमें लगाने के बाद में ये वाला बोल्ट को बाहर की साइड निकाल देना है। एक्सीलेटर वायर लगाने के लिए ये सीधा जाएगा आपका टंकी के नीचे, टंकी के नीचे लगा के इसमें लग जाएगा। ये वाले में लगाने के बाद में इसमें फंस जाएगा, ठीक है। इससे आप उसके बाद में एक्सीलेटर से इससे कम ज़्यादा करने पर यहाँ होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से काम करना चाहिए। अब करते हैं इसका सेल्फ का वायरिंग, ठीक है। सेल्फ का वायरिंग करने के लिए यहाँ पे आपका ऑन ऑफ वाला स्विच दिया होगा, ये वाला, ठीक है। इसको आप अपने हिसाब से कहीं भी लगा सकते हैं और मैंने इसको यहाँ पे एडजस्ट कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
ये वाला मिल जाएगा आपको सेल्फ का, जो काला वाला है वो लग जाएगा सेल्फ के ऊपर टी में, और जो पीला वाला है वो लग जाएगा आपका सेल्फ में और लाल के साथ में, ठीक है। और एक लग जाएगा आपका अर्थिंग में, जो चार्जिंग में, ये प्लस पॉइंट में लग जाएगा बैटरी में, ये बैटरी के प्लस पॉइंट में लग जाएगा। और जो माइनस वाला पॉइंट रहेगा वो आपका अर्थिंग में लग जाएगा कहीं भी। ये पीछे जो आपका हिच दिया हुआ है इसमें लग जाएगा आपका हिच, और जिसमें 4-5 छेदा होगा वो वाला रॉड भी लग जाएगा। अभी देखिए दिखाते हैं, ये वाला जो है इस ये लग जाएगा आपका उसमें, और ये वाला जो है ये इसमें लग जाएगा, ठीक है। दोनों आप उसमें कपलिंग हो जाएंगे। ऊपर से तीसरे नंबर छेदा में आपको लगा के चलाना है खेत में, जब जुताई करना है जब ऊपर से तीसरे में। और ये वाला आपको नैनो क्लच हो गया, इसको दबाना है, इसको दबाइएगा तो चलेगा, छोड़ देंगे तो रुक जाएगा। ये रिवर्स गियर है, जब तक इसको दबाइएगा नहीं और उसके बाद में आप क्लच दबाएंगे तो पीछे आना स्टार्ट हो जाएगा। ये एक्सीलेटर हो गया, एक्सीलेटर हो गया। इधर की साइड करेंगे तो ज़्यादा होगा और कम करेंगे तो कम हो जाएगा। इसी से जिधर ज़्यादा होगा अंदर की साइड कम होएगा, कम हो गया। ये वाला हो गया गियर। सबसे पहले गियर लगाना है, गियर लगाने के बाद में आपको क्लच दबाना है।